Hello friends, welcome to my YouTube channel TRENDONOMICS by HARSH DIXIT. So again market weak closing है बट सेलिंग नहीं है आज। आज इंडिसीजन uh, है, आइडियली छोटा सा दो जी हैमर टाइप क्लोज बना है bank nifty में। banknifty थोड़ा वीक है, तो क्या लग रहा है मार्केट? फिन nifty में भी हैमर क्लोज है, तो क्या लग रहा है मार्केट कहाँ जाएगा? क्या मार्केट में करेक्शन आएगा, बड़ा करेक्शन आने वाला है, बड़ा फॉल आने वाला है, या मार्केट में रैली रिज्यूम होगी? So I am going to discuss Nifty, bank Nifty, बहुत सारे सेक्टर स्टॉक्स डिस्कस करूंगा। This is going to be very interesting video. Global market भी डिस्कस करूंगा मैं। सो एंड तक देख लो, और आएगा तो तेजी ही, आएगा तो तेजी ही। फ्राइडे क्लोजिंग तक वेट करना, फ्राइडे क्लोजिंग पे हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि तेजी कैसे नहीं आता। सो वीडियो को एंड तक देख लेना। अगर चैनल पे नए हो और अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने सोशल मीडिया ग्रुप से, and make this channel viral. And follow me on Twitter for live market updates. Live market में बहुत सारे अपडेट्स चार्ट डालता हूँ। ये मेरा हैंडल है at the rate trendonomics H D, और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी बायो में है ट्विटर के, तो ये टेलीग्राम चैनल पे फॉलो कर सकते हो हमारे, राइट। और elliott wave सीखना है फ्री में तो फ्री का कोर्स है, फ्री का बुक है elliott wave का, आ, ये यहाँ पे आप लिंक है ये वाला फ्री बुक का, और मेरे ट्विटर के हाईलाइट सेक्शन में भी लिंक है फ्री बुक का, चार पांच ट्वीट डाउन आ जाओगे तो उसमें ये हाईलाइट सेक्शन में मिल जाएगा लिंक। ओके, तो पूरा बुक यहाँ से पढ़ सकते हो elliott wave इंटरनेशनल की वेबसाइट से, elliott wave का। ओके, लेट्स डिस्कस nifty. क्या लग रहा है भाई मार्केट कहाँ जाएगा, क्या करेक्शन आएगा? बहुत सारे लोग बोल रहे हैं भाई मंदी ही आएगी, बड़ा फॉल आएगा मार्केट में, और हम तो अड़े हैं भाई, आएगा तो तेजी ही, आएगा तो तेजी ही। तो क्यों तेजी आएगा? मीन्स इतना क्या बायस है, इतना बायस क्यों है? First of all larger count. Okay, larger count, तो लार्जर काउंट में कहाँ पे है हम लोग? मार्च 2023 से 1 2 3 4 और फिफ्थ में है। अभी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि फिफ्थ वेव हो गया और फिफ्थ यहाँ से करेक्शन बड़ा आएगा, फॉल आना चाहिए, राइट। और हम लोग क्या बोल रहे हैं कि नहीं, फिफ्थ वेव एंड नहीं हुआ है, अभी भी एंड नहीं हुआ है फिफ्थ वेव। फिफ्थ का फर्स्ट हुआ है, सेकंड चल रहा है, और सेकंड एंड होने के बाद फिफ्थ का थर्ड आएगा, 27,000 आएगा, एक्सटेंशन आएगा। ये हमारा एनालिसिस। तो देखो एक सिंपल एनालिसिस, elliott wave क्या कहता है? elliott wave आप अगर ये बुक पढ़ोगे यहाँ पे, तो उसमें बुक में लिखा है okay, either of the three waves must be extended. Okay, चलो देखते हैं हम लोग यहाँ पे लिखा है कहाँ पे, वो मैं आपको दिखाता हूँ।
Most commonly extended is third wave, right? But क्या लिखा है इसमें कि कोई एक वेव तो एक्सटेंड होना चाहिए, राइट? कोई एक वेव, अभी फिलहाल तो मुझे वो आ, मिल नहीं रहा है। आई थिंक गाइडलाइंस में है, ये बुक के गाइडलाइंस में वो लिखा है। हाँ, गाइडलाइंस में ही लिखा है, तो मैं दिखाता हूँ अभी, प्रूफ दिखाता हूँ आपको कि मैं क्यों बोल रहा हूँ कि मार्केट एक्सटेंड करेगा। ओके, चलो अभी मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि मैं क्यों इतना तेजी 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 बोल रहा हूँ। क्या मैं बायस्ड हूँ? तो मैं बायस्ड तो बिल्कुल नहीं हूँ, right. Minimum two waves, minimum one wave is extension. Okay, अभी वो यहाँ पे मिल नहीं रहा वो। Impulse wave one always wave three wave five wave four wave three always, अभी वो मिल नहीं रहा मुझे, बट मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, मिल जाएगा, तब मैं आपको प्रूफ दिखा दूंगा। ओके चलो ठीक है, अभी फिलहाल तो नहीं मिल रहा बुक में, बट देखो सिंपल, मिनिमम एक वेव एक्सटेंशन जानी ही है, मिनिमम एक। ओके, तो क्या ये वेव एक्सटेंडेड है? क्या इसमें आपको फाइव वेव्स एक्सटेंशन दिख रहा है? नहीं। क्या ये वेव एक्सटेंड है कि इसमें फाइव वेव एक्सटेंशन दिख रहा है? नहीं। जैसे देखो एक्सटेंशन कैसे दिखता है, तो देखो यहाँ पे एक्सटेंशन है, देखो ये थर्ड वेव जो एक्सटेंड हुई थी, ये देखो ये वाली यहाँ से ये आया था, इसमें क्लियर फाइव वेव एक्सटेंशन दिख रहा है, वन टू थ्री फोर फाइव, और थर्ड का थर्ड भी एक्सटेंड हुआ है, राइट। तो वैसे यहाँ पे एक्सटेंशन दिख रहा है क्या आपको? नहीं दिख रहा। देखो ये वेव में एक्सटेंशन नहीं है, ये वेव में एक्सटेंशन नहीं है, तो ये वेव में एक्सटेंशन आना है, आना ही है, एक्सटेंशन आना ही है। तो फर्स्ट हुआ, सेकंड हुआ, अभी थर्ड फोर्थ फिफ्थ बाकी है, एक्सटेंशन आना बाकी है। आएगा तो तेजी ही, आएगा तो तेजी ही। बस फ्राइडे क्लोज 250 300 के ऊपर जाने की देर है, उसके बाद रोक के दिखाओ तेजी को, उसके बाद तेजी को रोक के दिखाओ। तो फ्राइडे क्लोजिंग तक रुके। अभी क्या वेव चल रही है, इंटरनल देखते हैं अभी। अभी इंटरनल देखो कितना धमाल करके रखा है। ये देखो मूविंग एवरेज को इतना पास ला के रखा आवरली, ओके, तो मीन्स ये आवरली 34 मूविंग एवरेज भी 250 के आसपास है, तो 250 के ऊपर गैप अप ही खोल दिया फ्राइडे, तो क्या करोगे आप? ओके, अभी वेव काउंट क्या है, तो देखो ये यहाँ पे क्लियर 5 वेव हो गए, उसके बाद वेव 2 में चल रहा है। तो क्या वेव 2 खत्म हो गई यहाँ पे? तो डब्ल्यू एक्स वाई की काउंट हम लोग ले रहे हैं, फ्लैट पहले ले रहे थे बट आइडियली डब्ल्यू एक्स वाई ही सूट हो रहा है। तो डब्ल्यू एक्स वाई में वाई वेव अभी मोस्टली आज कंप्लीट हुआ है, यहाँ पे वाई वेव कंप्लीट हुआ है और अभी नेक्स्ट वेव थर्ड चालू होगी, राइट। उसका कंफर्मेशन मिलेगा हमें आइडियली कहाँ पे, फर्स्ट इनिशियल सिग्नल आएगा 200 के ऊपर, जो आज का हाई है, आज का हाई 200 के आसपास है, 197 का कुछ हाई है आज का, तो उसके ऊपर फर्स्ट इंडिकेशन आएगा। और नेक्स्ट इंडिकेशन ये जो मूविंग एवरेज है आवरली का टू सिक्स, टू फिफ्टी के आसपास, उसके ऊपर आएगा। और फाइनली फाइनल इंडिकेशन कब आएगा कि हाँ भाई थर्ड वेव स्टार्ट हो रही है, तो उसका इंडिकेशन आएगा ये जो स्विंग हाई है, ये जो प्रीवियस डे हाई है उसके बाद, प्रीवियस डे हाई 370 के आसपास है, उसके ऊपर अगर जाएगा तो मार्केट में हमें मिलेगा प्रूफ और कंफर्मेशन के वेव नेक्स्ट वाली अप वेव स्टार्ट हो रही है। देखो तो मैंने यहाँ पे क्या डाला था, वर्स्ट केस, मैंने वर्स्ट केस एनालिसिस डाला था ट्विटर, ट्विटर पे डाला था कि वर्स्ट केस मार्केट क्या हो सकता है। आ, तो वर्स्ट केस में रेंज बाउंड हमने लिखा था, क्या लिखा था मैंने यहाँ पे, अभी वो मिल, ट्वीट मिलेगा तो ठीक है, हम्म लेट्स सी मिल रहा है क्या। हाँ ये देखो क्या हमने डिस्कस किया था लास्ट अगस्त फिफ्थ को, क्या डिस्कस किया था कि वर्स्ट केस ये रेंज बाउंड रहेगा मार्केट, ये रेंज में 24,000 से 25,000 की रेंज में, राइट। एक बार नीचे गया था रेंज तोड़ के, तेईस नहीं सौ गया, नौ सौ गया था, बट ओवरऑल ये रेंज ही मेंटेन हुआ है। देखो ये वाली जो रेंज है ना वो मेंटेन हुई है, तो मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। अभी वीकली चार्ट दिखाता हूँ आपको मैं, तो मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करके वीकली चार्ट पे आरएसआई को नीचे ले आया विदाउट एनी फॉल, राइट। अभी यहाँ पे जो आरएसआई था कितना था, 78 था। हाँ nifty कितना था, 24,800 के आसपास। अभी कितना है, 24,100 के आसपास nifty है, यानी 700 पॉइंट गिरा के <laughs> आरएसआई को इतना नीचे ले आया, राइट। तो हो दैट्स द गेम. आपको गेम समझती नहीं है, मार्केट की गेम आपको समझ नहीं रही है, मार्केट क्या गेम खेल रहा है आपके साथ। सिर्फ रेंज बाउंड रखा है और आरएसआई नीचे आता है मंथली पे, वीकली पे, राइट। मंथली का आरएसआई भी कितना नीचे आ गया देखो, सीधा 81 था, वहां से सीधा आ गया 72। तो फिर मीन्स मार्केट खेल रहा है आपके साथ, खिलवाड़ कर रहा है मार्केट, बाकी कुछ नहीं, राइट। रेंज में रह रहा है, रेंज में रह के मार्केट आप अपने साथ खिलवाड़ कर रहा है ट्रेडर्स के साथ। अभी ये इतनी नैरो रेंज कर दी है यहाँ पे, राइट। तो ये रेंज का ओके ब्रेकडाउन आए तो आप बोलोगे कि आप कैसे गारंटी दे सकते हो कि ब्रेकआउट ही आएगा, ब्रेकडाउन नहीं आएगा? तो इसलिए रुके हैं ना, फ्राइडे की क्लोजिंग तक तो रुके हैं ना। आज थोड़ा वेट करेंगे हम लोग फ्राइडे की क्लोजिंग तक। फ्राइडे एक बार ब्रेकआउट आने दो ऊपर टू फिफ्टी के ऊपर, उसके बाद देखेंगे। ब्रेकडाउन आता है तो भाई हाँ भाई मान लेंगे कि भाई चलो बेस पावरफुल है। लेकिन अगर बेस पावरफुल होते तो आज क्यों नहीं तोड़ा, आज क्यों नहीं तोड़ा मार्केट? क्या फ्राइडे के लिए रखा है तोड़ने के लिए? नहीं। <laughs> और दूसरी चीज ये देखो, यहाँ पे इंटर मार्केट डाइवर्जेंस है nifty और bank nifty में, ओके। आ, अभी ये सब चीज मैं मेरे आ, क्लास में सिखाता हूँ, मेरे जो मेंटरशिप बैच है या फिर मेरा जो अपना रिकॉर्डेड कोर्सेस है उसमें सिखाता हूँ। लेकिन अभी यहाँ पे तो मैं फ्री में सिखा रहा हूँ, ओके। तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वायरल कर दो। तो देखो यहाँ पे nifty ने न्यू हाई बनाया लेकिन bank nifty लोअर टॉप बना रहा है, तो वहां से रिवर्सल आ गया, nifty में भी रिवर्सल आ गया। यस, कोई एक मार्केट देखो, डाउ, ये तो डाउ थियरी भी कहती है, आपने डाउ थियरी शायद पढ़ी नहीं है ठीक से। तो डाउ थियरी कहती है कि सारे एवरेजेस ने, सारे इंडाइसेस ने ट्रेंड कंफर्म करना चाहिए। तो अगर nifty में न्यू हाई आ रहा है तो बाकी के इंडाइसेस में न्यू हाई आना चाहिए, तो यहाँ पे नहीं आ रहा था तो मार्केट रिवर्स कर दिया। तो अभी यहाँ पे nifty में तो न्यू लो नहीं है, लेकिन bank nifty में न्यू लो आ गया है। न्यू लो bank nifty में आ गया, nifty में न्यू लो नहीं है। तो मीन्स या तो nifty में न्यू लो आना चाहिए या फिर मार्केट रिवर्स कर देगा। हमारा मानना है कि मार्केट रिवर्स कर देगा। तो वेट कर रहे हैं हम लोग प्रीवियस डे हाई के ऊपर क्लोज के लिए। आइडियल सिग्नल तो प्रीवियस डे हाई के ऊपर। अभी ये डाइवर्जेंस बहुत इंडाइसेस में है, Nifty bank nifty में है, फिन nifty में भी है। फिन nifty भी ऑलमोस्ट न्यू लो की तरफ आया था, राइट, बट nifty नहीं है, राइट। पीएसयू बैंक तो वीक ही चल रहा है, न्यू लो देखो यहाँ पे पीएसयू बैंक में भी न्यू लो आ गया, राइट। और फिर अभी बाकी क्या है, अभी बाकी है पॉजिटिव क्लोज, पॉजिटिव क्लोज आना बाकी है। तो हम रुके हैं ना, पॉजिटिव क्लोज आने तक रुके हैं हम लोग, आने दो पॉजिटिव क्लोज, फिर हम देखते हैं तेजी कैसे नहीं आती है। फ्राइडे की क्लोजिंग पॉजिटिव आने दो, वीकली क्लोजिंग पॉजिटिव आने दो, फिर हम देखेंगे कि तेजी कैसे नहीं आती है। ओके, आप बोलोगे है नहीं मंदी आएगी, ब्लाइंड बुल है। भाई ब्लाइंड बुल नहीं हूँ मैं। जब मंदी में उतर आता हूँ तो मंदी में बहुत अच्छे से करता हूँ मैं। दो तीन साल पहले के वीडियोस देख लो, यहाँ पे मैं सिर्फ मंदी मंदी मंदी, ये रैलीज में ऑब्वियसली तेजी की मैंने, लेकिन मेजोरिटी में मंदी में ही बिलीव करता था। एक ही आ, आ, जब भी हाई मार्केट रिट्रेसमेंट देता था 2021-22 में, सिर्फ मैं बोलता था अभी भी टाइम है बेचो, अभी भी टाइम है बेचो, राइट। <laughs> तो हम मंदी भी करते हैं, ऐसा नहीं है कि one sided bias bullish view है। हाँ, अभी डाउन साइड चल रहा है मार्केट में, डाउन ट्रेंड चल रहा है, साइडवेज कंसोलिडेशन चल रहा है, अभी अप ट्रेंड में जाने दो, राइट, अप ट्रेंड में जाने दो, मैं मंदी करूंगा। ओके, तो पहले मैंने क्या बोला था कि सितंबर के बाद आएगी आ, मंदी, तो अभी नहीं, अभी सितंबर नहीं, अभी पोस्टपोन हो गया क्योंकि वेव्स एक्सटेंड हो रही है। तो अभी टॉप कब बनेगा? मोस्टली टॉप बनेगा अभी नवंबर में, नवंबर या दिसंबर में टॉप बनेगा मार्केट का, उसके बाद ही करेक्शन आएगा। तो सितंबर में भी टॉप नहीं बनने वाला क्योंकि अभी रैली एक्सटेंड होने वाली, राइट, रैली एक्सटेंड होने वाली है, तो टॉप सितंबर में नहीं बनेगा। तो और ऊपर कितना जाएगा? ऊपर मीन्स फर्स्ट टारगेट तो ये ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आएगा, उसके बाद करेक्शन के बाद वापस फिफ्थ वेव में ऊपर जाएगा ही, राइट, फिफ्थ ऑफ फिफ्थ में। तो मीन्स रैली बाकी है अभी भी। और ये इंटर मार्केट डाइवर्जेंस हमेशा मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल होता है, बस पॉजिटिव क्लोज के लिए रुके है। तो ये सब का आपको सीखना है, अगर इंटर मार्केट डाइवर्जेंस क्या होता है और मीन्स रिवर्सल कैसे हम लोग फिगर आउट करते हैं, ट्रेंड रिवर्सल कैसे फिगर आउट करते हैं, तो उसके लिए मैंने elliott wave प्राइस एक्शन के दोनों के कोर्स मैंने रिकॉर्डेड रखे हैं, उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। रिकॉर्डेड कोर्सेज इंग्लिश में है, सिंपल है, और आप कभी भी उसको देख सकते हो लॉग इन करके हमारे वेबसाइट पे, राइट। मेंटरशिप में अगर आपको आना है, अभी लास्ट चांस है क्योंकि हम लोग अभी बैच चालू कर देंगे, नेक्स्ट दो दिन में बैच चालू हो रहा है, तो आना है तो आज या कल ही एडमिशन ले लो, क्योंकि उसके बाद आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। ये नेक्स्ट दो दिन में हम लोग क्लास चालू करने वाले हैं। सो आना है मेंटरशिप में। मेंटरशिप में क्या होता है, तो मेंटरशिप में मैं लाइव बैचेस देता हूँ टू टू फाइव के बीच में, सैटरडे संडे बैच रहती है, और कुछ कुछ सेशन लाइव मार्केट के भी रखूंगा क्योंकि लाइव मार्केट में क्या सीन हो रहा है वो भी देखना इंपॉर्टेंट है। मैं तो ये मेंटरशिप बैच पहले I think Friday को ही मैं स्टार्ट करूंगा लाइव मार्केट से, तो फ्राइडे से पहले आप अगर लेते हो एडमिशन तो बेटर रहेगा, क्योंकि फ्राइडे को मैं मोस्टली ट्राई करने वाला हूँ लाइव मार्केट में क्लास लेने की, राइट, क्योंकि फ्राइडे धमाल आने वाली है, फ्राइडे की क्लोजिंग। तो आना है मेंटरशिप में आ जाओ, सिखा दूंगा, और एक बार क्लास में आ जाओ, लेकिन फी एक ही बार भरनी है, तीन बैचेस बैठ सकते हो आप, तीन बैचेस बैठ सकते हो, सिर्फ एक बैच से आपका हमारा रिश्ता खत्म नहीं होता, रिश्ता तो कायम रहेगा कि आप क्वेरीज पूछ सकते हो, आप चार्ट्स आपके पूछ सकते हो, क्वेरीज यस, बट तीन बैच में बैठ सकते हो एक बार फी भर के मेंटरशिप की, राइट, ओके। और तो let's see क्या लग रहा है। तो ये इंटर मार्केट डाइवर्जेंस है nifty bank nifty में, तो वो भी इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट बॉटम आउट होने की चांसेस है। तो अभी मेरा लॉन्ग है क्या? हाँ है, nifty में थोड़ा कम है लॉन्ग, बट लॉन्ग मेरा IT में है। IT में लॉन्ग क्यों है? तो भाई देखो, सबसे पहले कौन सा सेक्टर भागेगा? तो सबसे पहले IT भागेगा। IT हम क्यों इतने बुलिश है? तो देखो यार, दो साल का रेंज ब्रेकआउट IT में, ये देखो ये दो साल की रेंज का ब्रेकआउट देखे IT ने, रिटेस्ट किया, रिटेस्ट के बाद आ, आ, वो ब्रेकआउट देके जा रहा है। अब ये देखो ये छोटा बेस बनाया, यहाँ पे छोटा बेस बनाया है IT ने। इंट्राडे चार्ट पे जाओ, अभी इंट्राडे चार्ट पे आपको पता चलेगा कि बेस बना है। तो देखो ये बेस का ब्रेकआउट आ गया IT में, उसके बाद IT वापस ऊपर जा रहा है। तो मीन्स अभी पहले IT भागेगा, मार्केट जब रिकवरी देगा पहले IT भागेगा। जो जो स्ट्रांग है उसमें तेजी करनी है। मेटल और पीएसयू बैंक में मैंने तेजी की है क्या? नहीं, नहीं की है। मेटल में की है मैंने, वेदांता में लिया है, बट बहुत ज्यादा तेजी नहीं की है मैंने, राइट। एफ एन ओ बोल रहा हूँ मैं, कैश तो मेरे पास सारे पड़े हैं, कैश तो दो साल से पड़े हैं मेरे पास, राइट। और कैश में मैं और ऐड करूंगा थोड़े बहुत अभी, लेकिन मैं वेट कर रहा हूँ कि प्रीवियस डे हाई के ऊपर क्लोज आ जाए, थर्सडे सॉरी थर्सडे क्या बोल रहा हूँ, कल की हाई के ऊपर क्लोज आ जाए तो मैं ऐड कर दूंगा, उसके बाद ऐड करूंगा मैं मेटल्स में, कैश में और एफ एन ओ में भी, राइट। पीएसयू बैंक में भी वही सीन है। तो IT सबसे स्ट्रांग है तो मैं IT long करके बैठा हूँ एफ एन ओ में, एफ एन ओ में है लॉन्ग मेरा IT. जैसे देखो यहाँ पे ब्रेकआउट आया था बेस का, यहाँ पे वापस ब्रेकआउट, अभी ये तो दो साल का ब्रेकआउट है, दो साल का। और हम लोग मंदी नहीं करते, आपको लग रहा है, आपको लग रहा है तो ये देखो, ये मेरा IT का, ये देखो Nifty IT is clear, avoid either it's already done और no much strength left, avoid IT stock, other sectors can perform better. ये कब लिखा था मैंने, अवॉइड करो IT stock, यहाँ पे सत्रह तारीख को जनवरी 2022। वहां से क्या गिरा है IT, दिख रहा था फाइव वेव कंप्लीट हो रहे हैं, राइट। अभी वो फाइव वेव कंप्लीशन के बाद करेक्शन गया, करेक्शन के बाद वापस ऊपर रैली में जा रहा है। IT दो साल की रेंज ब्रेकआउट है, अभी थर्ड वेव में जा रहा है, वन और टू करके थर्ड में जा रहा है, तो थ्री ऑफ थ्री आएगा तो IT जोर से भागेगा। IT one way भागेगा तो हम IT में अभी स्ट्रेंथ दिखा रहा है तो लॉन्ग करके बैठे हैं, राइट। तो मेटल पीएसयू बैंक कब भागेगा? अभी बोल रहे बहुत टाइम से भागेगा भागेगा, भाग नहीं रहा, बराबर है, भाग नहीं रहा है। तो चार मंथ पहले, पांच मंथ पहले जब बोला था कि भाई पीएसयू से हाथ दोगे आप अगर पैसा डालोगे, यहाँ पे मैंने बोला था नाइनटीन फेब को, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे बोला था फेब नाइनटीन को बोला था। अभी वहां से तो पैसा बना ही नहीं है पीएसयू बैंक में। हाँ, हम लोग यहाँ पे बुलिश हो गए चार जून को, चार जून से बुलिश हूँ मैं पीएसयू बैंक में। यहाँ पे मैं बेरिश हुआ था नाइनटीन फेब को कुछ यहाँ पे, उसके बाद चार जून को बुलिश हुआ। अभी चार जून से, चार जून का जो लो है वहाँ उसको तो तोड़ा नहीं है पीएसयू बैंक में। हाँ, रैली भी नहीं आई है, वो भी अलग बात है, बट तो, तोड़ा भी नहीं है नीचे। और व्यू मेरा तो ऐसा मैं ट्रेडर का व्यू नहीं बनाता, ये मेरा इन्वेस्टमेंट का व्यू है। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट मैंने निकालने का निकाला यानी पूरा नहीं निकाला, पार्ट बुकिंग किया था और वापस मैंने यहाँ पे डाल रहा हूँ। अभी वापस डालूंगा पैसा मैं पीएसयू बैंक में। मुझे पता है कि रैली बाकी है, मैं इन्वेस्टर के हिसाब से बोल रहा हूँ, मैं ट्रेडर के हिसाब से नहीं बोल रहा। क्या मेरा पीएसयू बैंक में ट्रेडिंग लॉन्ग है? नहीं है। पीएसयू बैंक में ट्रेडिंग लॉन्ग मैं तब तक नहीं बनाऊंगा जब तक ये हाई क्रॉस नहीं करता। एटलीस्ट ये हाई, कल की हाई जब तक क्रॉस नहीं करता मैं ट्रेडिंग लॉन्ग नहीं बनाऊंगा, ट्रेडिंग लॉन्ग नहीं बनाऊंगा। बट एज ए इन्वेस्टर मैं लॉन्ग हूँ और मैं श्योर हूँ कि रैली बाकी है। कौन सी वेव चल रही है? ये one two three fourth wave में जा रहा है नीचे, फोर्थ वेव में नीचे जा रहा है, फिफ्थ वेव बाकी है, यहाँ आना बाकी है। दस हजार पीएसयू बैंक इंडेक्स आना बाकी है, उसको आना ही पड़ेगा, उसको आना ही पड़ेगा। बट हम रुके हैं, बट हम रुके किसके लिए है? एक पॉजिटिव क्लोज के लिए हम रुके हैं। ये पॉजिटिव क्लोज आने के लिए रुके हैं। आप बोलोगे ये तो हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन आएगा, ये वो, आने दो ना, ब्रेकडाउन आने दो। कब आएगा ब्रेकडाउन? ब्रेकडाउन आने तो दो भाई, देख उसके बाद देखेंगे। मुझे यहाँ पे ट्रेंड चैनल दिख रहा है, ट्रेंड चैनल का अभी ब्रेकडाउन आया नहीं है। ब्रेकडाउन आएगा तो एक बार सोचेंगे, सोचेंगे। मेरा पीएसयू बैंक कहाँ से खड़ा है? मेरा यहाँ से थर्ड वेव से खड़ा है मेरे पास पीएसयू बैंक आइडियली, और एसबीआई तो मेरा कुछ यहाँ से खड़ा है, पीएनबी मेरा यहाँ से खड़ा है, पीएनबी यहाँ से खड़ा है, एसबीआई मेरा यहाँ से खड़ा है। तो मैं क्यों छोड़ू, <laughs> मैं क्यों निकालू, क्यों निकालू? मैं इन्वेस्ट एज ए इन्वेस्टर मैं नहीं निकालूंगा। मैं इन्वेस्टर हूँ और मुझे कंफर्म है कि इसकी फिफ्थ वेव बाकी है, रैली अभी भी पेंडिंग है, राइट। और मीन्स लॉन्ग टर्म की तो बहुत बड़ी रैली पेंडिंग है। अभी ये फर्स्ट सेकंड है, थर्ड और फोर्थ हो गई, सॉरी थर्ड में थर्ड और फोर्थ हो गई और फिफ्थ बाकी है। फोर्थ हुई है कि नहीं हुई है वो अभी पता नहीं है, बट फोर्थ के बाद फिफ्थ होगी, फिफ्थ पक्का होगी, राइट। उसके बाद वापस रिट्रेसमेंट आएगी, right. But fifth wave pending है यहाँ पे और वो आएगी, उसको आना ही पड़ेगा। मेटल ओके, मेटल में आ, मेटल में भी मैं बोल रहा हूँ रैली आएगी आएगी तो कभी ना कभी तो आएगी। नहीं नहीं ऐसा नहीं, हमारे तो मेटल के स्टॉक डबल भी हो गए भैया, मेटल के स्टॉक हमारे लिए हुए डबल भी हो गए हैं। अभी ये यहाँ पे करेक्शन चल रहा है, ये पार्ट में, ये पार्ट में करेक्शन चल रहा है, हाँ करेक्शन चल रहा है। तो मेटल का करेक्शन रुलाता ही है। मैंने मेटल में आइडियल लॉन्ग कहाँ पे दिया था? यहाँ पे, और हमने यहाँ पे एग्जिट भी दिलाया था। मैंने अक्टूबर 2021 में मेटल स्टॉक से, सितंबर अक्टूबर 2021 में मेटल स्टॉक से एग्जिट दिलाया था। मैंने बोला था कि भाई एक बार ये रैली हो गई है, इसमें से निकल जाओ, मार्केट गिरेगा, राइट। और फिर हम लोग यहाँ से जुलाई 2022 से लॉन्ग है, अभी वहां से कुछ कुछ स्टॉक डबल भी हो गए, राइट।
वो नहीं देखते आप। आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पे नहीं चल रहा, यहाँ पे नहीं चल रहा वो दिख रहा है, यहाँ से डबल हो गया वो नहीं दिखता आपको, वो दिखेगा ही नहीं ना। यहाँ से जब डबल हुआ है वो दिखेगा नहीं, यहाँ से दस परसेंट गिर रहा है वो दिखेगा। हमने थोड़ी यहाँ पे बोला है ले लो, हमने तो यहाँ पे बोला है ले लो, हमने यहाँ पे बोला है ले लो, हमने यहाँ पे बोला है ले लो। तो अब, अब मैं कब बोलूंगा कि ले लो? तो अब मैं बोलूंगा ले लो जब ये वाली हाई ब्रेक होगी, ये वाली हाई जब ब्रेक होगी ना, ये वीकली हाई जब ब्रेक होगी उसके बाद मैं बोलूंगा हाँ भाई ले लो, बिंदास ले लो। तो वो होने दो ना, वो होने दो, उसके बाद मैं बोलूंगा लेने के लिए, बोलूंगा आएगी, उसमें भी तेजी आएगी, मेटल में भी तेजी आएगी, कोई टॉप नहीं बनना है, मेटल में भी तेजी आएगी, बड़ी तेजी आएगी, और छोटी मोटी नहीं, <laughs> बड़ी तेजी मेटल में भी आएगी। क्यों आएगी मेटल में तेजी? क्यों, क्यों भाई, क्यों आएगी मेटल में तेजी, क्यों आएगी? क्योंकि मेटल की थर्ड वेव, ओके, अभी वीकली की दिखाता हूं मैं आपको, मेटल की वीकली की चार्ट क्या बोल रही, तो अभी ये तो मंथली की है देखो, तो ये मंथली की चार्ट देखो, सॉरी ये वीकली की है। तो यहाँ पे देखो ये रेंज ब्रेकआउट है, रेंज ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे मार्केट ऊपर गया है, राइट, ऊपर गया है और अभी रिट्रेसमेंट दे रहा है। तो कहाँ पे जाना चाहिए थर्ड वेव आइडियली? देखो ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, वन हो गया, देखो one two three, third, third of third कितना लंबा था देखो फर्स्ट वेव का, राइट। तो अभी ये थर्ड वेव चल, चालू कहाँ से हुआ है? यहाँ से हुआ है, आइडियली यहाँ से चालू हुआ है, और उसमें अभी मेरे हिसाब से वन एंड टू हुआ है, थ्री फोर फाइव बाकी है। अब वो अभी इंटरनल काउंट कुछ अलग भी हो सकती है, बट मेरे हिसाब से अभी बहु-, बहुत बड़ी बाकी है तेजी मेटल में, अभी भी तेजी बड़ी बाकी है मेटल में, तो आएगी तेजी आएगी। देखो वीकली पे ये thirty four week moving average नहीं ब्रेक हुआ है, ये फोर्थ जून का लो ब्रेक नहीं हुआ है। मंथली पे, मंथली पे देख लो, मंथली पे क्या चल रहा है मेटल पे, तो मंथली पे अभी ब्रेक नहीं हुआ है। अभी थर्टीन मंथ ये में ब्रेक नहीं हुआ, तो एज ए इन्वेस्टर मैं क्यों निकालूं भाई थर्टीन मंथ ये में जब तक ब्रेक नहीं होता है मैं मंथली पे निकाली क्यों? थर्टीन मंथ ये में ब्रेक होने के बाद मैं निकालूंगा ना, आ, सोचूंगा फोर्थ जून का लो ब्रेक होने के बाद मैं सोचूंगा निकालना है कि नहीं निकालने का है। मैं इन्वेस्टर हूँ, मैं ट्रेडर भी हूँ, बट मैं इन्वेस्टर भी हूँ। तो ट्रेडिंग लॉन्ग है क्या मेटल में? नहीं। आज लिया मैंने वेदांता, बट बाकी के मेरे ट्रेडिंग लॉन्ग मेटल में कोई नहीं है, एफएनओ में कुछ भी नहीं है मेरा एफएनओ में एक भी मेटल में लॉन्ग नहीं है। हाँ मैंने यहाँ पे लॉन्ग लिए थे, मैंने यहाँ पे लॉन्ग लिए थे, यहाँ पे लिए थे, लेकिन मैंने, मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस कट गया, यहाँ पे स्टॉप लॉस कट गया। एक बार स्टॉप लॉस कटने के बाद खत्म, बात खत्म। एफएनओ की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे मैंने लॉन्ग लिए थे एफएनओ में, वो यहाँ पे स्टॉप लॉस कट गया मेरा, ट्रेडिंग स्टॉप लॉस यहाँ पे करने के बाद बात खत्म होती है ना अभी, स्टॉप लॉस करने के बाद बात ही खत्म होती है भाई।
अब मैं यहाँ पे एफ एन ओ में कब ऐड करूंगा, तो ये लेवल के ऊपर, ये लेवल के ऊपर मैं एफ एन ओ में ऐड करूंगा। वेदांता ऐड किया है बट बाकी के मैं करूंगा ऐड एफ एन ओ में, राइट, बाद में करूंगा। So let's see, let's see. तो मेटल में भी तेजी बाकी है, बहुत सारे इंडाइसेस में तेजी बाकी है मार्केट में, राइट। और ओके, दूसरी एक चीज मैं बता रहा हूँ कि मिड कैप और स्मॉल कैप देखो, तो अभी nifty से कंपेयर करो स्मॉल कैप मिड कैप को। ओके, अम, यहाँ पे nifty लगा देते हैं राइट साइड में, तो देखो nifty ऑलमोस्ट नीचे आया है। अब देखो ये एक डाइवर्जेंस है nifty और मिड कैप में, ये देखो अब nifty ने नया लो बनाया बट मिड कैप ने नया लो नहीं बनाया, तो वहां से मार्केट घूम ही गया, घूम गया है वहां से। अब यहाँ पे भी क्या डाइवर्जेंस है, यहाँ पे डाइवर्जेंस है कि nifty 34 EMA के नीचे है, 13 34 दोनों के नीचे है, बट मिड कैप नहीं है 34 EMA के नीचे, मिड कैप 34 EMA के नीचे नहीं है, और राइट, तो मिड कैप कंपैरेटिवली स्ट्रांग है, right, comparatively mid cap strong है nifty से, nifty से कंपेयर करके मिड कैप स्ट्रांग है। और स्मॉल कैप में क्या बन रहा है, तो स्मॉल कैप भी कंपैरेटिवली nifty से स्ट्रांग है। क्यों? ठीक है, वो EMA के तो नीचे है बट लो नहीं बना रहा। देखो ये देखो nifty में ये नया लो आ गया, ये लो देखो, ये लो देखो, जो 23 तारीख का, जो जुलाई बजट का जो लो है 23 जुलाई का, ये जो लो है और ये मिड कैप का स्मॉल कैप का लो, क्या वहां से नया लो बनाया मार्केट ने? मिड कैप स्मॉल कैप में नहीं बनाया है, ये डाइवर्जेंस है। फिर वहां से मार्केट में रिकवरी आई लेकिन अप ट्रेंड नहीं आ रहा अभी भी। तो अप ट्रेंड कब आएगा? जब ये हाई स्विंग हाई तोड़ेगा ना, उसके बाद अप ट्रेंड आएगा। आएगा तो अप ट्रेंड ही आएगा, आना तो अप ट्रेंड ही है, रोक के दिखाओ बस एक बार, ये क्लोज ऊपर आना चाहिए, बस ये क्लोज ऊपर आना चाहिए, उसके लिए वेट कर रहे हैं। देखो क्योंकि देखो सिंपल बात मैं बताऊंगा, सिंपल बात बताऊंगा क्या, जब मार्केट गिरता है, जब मार्केट गिरता है तो मिड कैप स्मॉल कैप सबसे पहले गिरता है। तो जैसे यहाँ पे देख लो, ये देखो, ये अदा लास्ट टाइम भी हिंडनबर्ग का न्यूज आया था अदानी का, तो मिड कैप स्मॉल कैप गिरा था क्या? तो ये देखो, ये होता है गिरावट मिड कैप स्मॉल कैप का, ऐसे गिरता है मिड कैप स्मॉल कैप। ये देखो nifty, देखो nifty गिरा है 2022 में, राइट, राइट, हिंडनबर्ग का न्यूज़ यहाँ पे आया था, जनवरी में आया था। तो देखो क्या गिरावट आई है मिड कैप स्मॉल कैप में, nifty में। ये ये देखो ये गिरावट है, राइट। तो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी डाइवर्जेंस था nifty और मिड कैप में। देखो अभी यहाँ पे nifty ने लोअर टॉप बनाया था, मिड कैप ने हायर बनाया था, बट फिर ब्रेक किया मिड कैप। देखो ये मिड कैप की मंदी देख लो आप, ये होती है मंदी, इसको बोलते हैं मंदी। ये देखो ये गिरावट है मिड कैप की, राइट। जबकि nifty ज्यादा नहीं गिरा है, nifty ज्यादा नहीं गिरा है, मिड कैप जोर से तोड़ दिया। देखो ये वाली लो तक, देखो ये वाली लो nifty की ये वाली लो तक तोड़ दिया था मिड कैप, राइट। और बहुत ज्यादा नीचे मिड कैप तोड़ दिया था जनवरी से लेके मार्च के बीच में 2023 में, राइट। 2023 में nifty भी तोड़ा था, मिड कैप भी तोड़ा था, लेकिन मिड कैप जबरदस्त तोड़ा था। तो अभी क्या चल रहा है, तो अभी देख लो ना आप, अब nifty भी तोड़ रहा है, मिड कैप भी तोड़ रहा है, लेकिन मिड कैप कैसे तोड़ रहा है भाई? तो भाई मिड कैप की देखो गिरावट क्या है। तो nifty गिरा, यहाँ पे nifty नया लो बनाया, लेकिन मिड कैप में नया लो नहीं बनाया है। तो ये इंटर मार्केट डाइवर्जेंस है, ये इंटर मार्केट डाइवर्जेंस है। और वो क्या बता रहा है कि मार्केट सिर्फ आपको उल्लू बना रहा है, nifty उल्लू बना रहा है, क्योंकि ब्रॉड मार्केट में गिरावट नहीं है, कम है गिरा, गिरावट है लेकिन कम गिरावट है। यहाँ पे नया लो नहीं बना है, यहाँ पे भी nifty नीचे आया है, लेकिन ये मिड कैप स्मॉल कैप ज़्यादा नीचे नहीं तोड़ा है। सो अभी वो मार्केट आपको उल्लू बना रहा है। एक बार पॉजिटिव क्लोजिंग आने दो, उसके बाद हम वेट करेंगे, आएगी तेजी। तो फ्राइडे की क्लोज बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बाहर के मार्केट भी देखेंगे तो देखो, आ, बाहर के मार्केट क्यों देख रहे थे कि भाई वहां पे कुछ खराबी है क्या, मीन क्रिप्टो में कुछ प्रॉब्लम होने वाली है क्या, रिसेशन आने वाला है, बोल रहे रिसेशन आने वाला है यूरोप में, अमेरिका में रिसेशन आने वाला है, राइट। तो भाई बिटकॉइन देखो <laughs> ग्लोबल करेंसी है, जो रिस्क असेट है, अगर रिसेशन आएगा तो रिस्क असेट से पैसा बाहर जाएगा, बेचेंगे रिस्क असेट, लेकिन यहाँ पे तो ले रहे भाई, तेजी हो रही। अभी सेम चीज यही यहाँ पे भी थी, ये देखो यहाँ पे भी बैंक क्राइसिस थी, आ, इसमें, सॉरी यहाँ पे I think 2023 Jan Feb में, देखो फेब मार्च 2023 में यूएस में बैंक क्राइसिस थी और यहाँ पे बिटकॉइन में पैसा जा रहा था। <laughs> तो मीन्स बिटकॉइन में पैसा जा रहा है रिस्की असेट में, राइट, और अभी भी जा रहा है, तो मीन्स क्या रिसेशन सच में आने वाला है? नहीं आने वाला रिसेशन, राइट। जापानीज मार्केट देख लो तो निक्कई, निक्कई ओके, ये है निक्कई की चार्ट। तो अभी थर्टीन मूविंग एवरेज के ऊपर आ गया। तो निक्कई की क्या चार्ट है देखो, फाइव वेव्स देखो, ये one two three four five, five के बाद करेक्शन तो आएगा ना, कहाँ तक आता है करेक्शन, वेव फोर तक आता है, तो यहाँ पे वेव फोर तक करेक्शन भी आ गया। अभी तेजी आएगी वापस, अभी वापस तेजी आएगी, निक्कई में भी तेजी आने वाली है। निक्कई का मंथली चार्ट क्या है, तो निक्कई का मंथली चार्ट अभी देखो, <laughs> मंथली चार्ट पे रिकवरी देखो, यहाँ पे कितनी बड़ी रिकवरी आ गई। और ये देखो, ये निक्कई का, ये देखो, ये है मल्टी ईयर ब्रेकआउट आया था और ब्रेकआउट के बाद वो वापस अंदर आ गया। क्या करने के लिए? रिटेस्ट। क्या किया? मूविंग एवरेज टेस्ट किया। मीन, मीन को वो मीन रिवर्जन को आ गया, राइट, मीन रिवर्जन को मार्केट आ गया, उनकी कैरी ट्रेड हो गई। अब मार्केट तेजी करेगा, जापानीज मार्केट भी तेजी करेगा, यूएस मार्केट भी तेजी करेगा, राइट। यूएस मार्केट भी, नैस्डैक ये सब देखो, ये यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है नैस्डैक में। रसल 2000 क्या कर रहा है, तो रसल 2000 भी ऊपर है, आया था। Dow transportation, right, Dow Jones, तो यहाँ पे सारी मार्केट में पॉजिटिव चल रही है। डैक्स यू मार्केट क्या चल रही है, तो पॉजिटिव है। डैक्स यूके हंड्रेड देखते हैं क्या चल रहा है, तो यूके हंड्रेड भी देखो ब्रेकआउट रिटेस्ट किया यहाँ पे, और उसके बाद अभी ये क्यों देख रहे हैं हम लोग कि भाई ग्लोबल कुछ खतरा है क्या, ग्लोबल मार्केट तो तेजी दिखा रहा है, राइट। और ये देखो यूरोप में यूरो यूएसडी ने ब्रेकआउट दिया, तो यूरो अगर स्ट्रांग होता है तो मार्केट में तेजी आएगी, यूरोपियन मार्केट में, राइट। और अपने यहाँ पे अभी हाँ सेलिंग आ रही थी एफआई की, तो आईएनआर में एक ही देखो यहाँ पे पुश आया था आईएनआर, लेकिन ये पुश के बाद देखो ये क्या चल रहा है, ये पूरा अब वीकली चार्ट देखो, वीकली चार्ट देखो आईएनआर का, तो वीकली दोजी लास्ट वीक भी बनाया, ये वीक भी बनाएगा और टॉप बना के नीचे जाएगा, टॉप बना के नीचे ही जाएगा, ये नीचे ही जाने वाला है, ये रिवर्सल आने वाला है, बहुत जल्दी रिवर्सल आने वाला है यहाँ पे, यहाँ पे बहुत जल्दी रिवर्सल आने वाला है। यूएसडी आईएनआर में बेरिश रिवर्सल आएगा तो मार्केट के लिए अच्छा ही होगा। डॉलर तो ऑलरेडी नीचे जा रहा है, डॉलर ऑलरेडी रिवर्स हो गया, तो डॉलर रिवर्स करेगा तो कमोडिटीज और मेटल्स भागेंगे। तो हम वेट कर रहे हैं मेटल्स की तेजी के लिए। यूएस में क्या हो रहा है, टेन ईयर बॉन्ड यील्ड में क्या हो रहा है, बाइंग हो रही है कि नहीं हो रही है इतनी ज़्यादा, राइट। यील्ड थोड़ा नीचे गया बट बॉन्ड में इतनी बाइंग हो नहीं रही है, तो कहीं टेंशन की बात नहीं है। ये ओवरसोल्ड जोन से रिट्रेसमेंट में आ गया bond market, right. So wait करेंगे। यूएस मार्केट क्या करती है वो भी देखेंगे, राइट। यूएस यूके और अपनी मार्केट परसों ऊपर ही खुलनी है मेरे हिसाब से। कमोडिटीज क्या कर रही है, तो कमोडिटीज में भी देखते हैं, तो कमोडिटीज में तेजी आएगी क्या, तो कॉपर देखो तो कॉपर में भी है, अभी बॉटम बन रहा है, धीरे धीरे बॉटम आउट हो रहा है। गोल्ड में क्या चल रहा है, तो गोल्ड में ऑलरेडी बॉटम बन गया है। सिल्वर में क्या तेजी आएगी सिल्वर में, तो ये देखो, ये लेवल देखो, मूविंग एवरेज के ऊपर जाने दो, उसके बाद तेजी होगी सिल्वर में। ये डाइवर्जेंस है, देखो यहाँ पे ये डाइवर्जेंस है, अब मूविंग एवरेज के ऊपर जाने दो, ये दस साल का ब्रेकआउट के बाद सिल्वर ऊपर जा रहा है। देखो आइडियली ये तो तीन चार साल का है, लेकिन यूएस में सिल्वर में दस साल का ब्रेकआउट है। ये देखो, ये दस साल का ब्रेकआउट है यूएस। तो सिल्वर में तेजी बड़ी होगी, बड़ी तेजी बाकी है सिल्वर में, राइट। कमोडिटीज में भी आएगी, बेस मेटल्स में भी आएगी, एल्यूमिनियम ये वो सब में। देखो ये देखो यहाँ पे आ रही है, जिंक एल्यूमिनियम में तेजी ऑलरेडी पकड़ रही है। स्टील में अभी भी नहीं है, स्टील में डिमांड कम है बोल रहे हैं, लेकिन आएगी स्टील में भी डिमांड भी आएगी, स्टील में भी आएगी, सब में आएगी। मेटल्स में तेजी आएगी, बेस मेटल में, कमोडिटीज में, प्रेशियस मेटल में और मेटल स्टॉक में भी आएगी। वेव ऊपर की बाकी है, थर्ड वेव बहुत बड़ी, थर्ड वेव बाकी है मेटल में, right. So wait and watch. Long कब करना है, प्रीवियस डे हाई के ऊपर। जब तक वो नहीं होता, वीकली हाई नहीं क्रॉस होता तब तक वेट करो। डेली हाई, प्रीवियस डे का हाई क्रॉस नहीं होता तब तक सब्र रखो, कूदो मत। जब वो क्रॉस होगा उसके बाद हम देखते हैं, जब वो क्रॉस होगा उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे तेजी नहीं आती, हम देखेंगे कैसे तेजी नहीं आती मेटल में, देखेंगे ना, हम भी देखेंगे भाई कि मेटल में कैसे तेजी नहीं आती ये हाई क्रॉस करने के बाद, ये हाई क्रॉस करने के बाद मेटल में कैसे तेजी नहीं आती हम देखेंगे। लेकिन तब तक रुकना है, तब तक रुकना है। Wait and watch, wait until we close above this 9100 levels in metal index, जो मोस्टली फ्राइडे को होगा, होना चाहिए। So we will wait and watch. So that's it from today's update. I hope आपको वीडियोस अच्छे लग रहे और सीखना है मेंटरशिप में तो जल्दी जल्दी आ जाओ, मैं सिखा दूंगा। स्टॉक में नेक्स्ट I mean Friday की वीडियो में डिस्कस करूंगा स्टॉक। आज की वीडियो में स्टॉक्स नहीं डिस्कस किए, बट ग्लोबल मार्केट कमोडिटीज भी डिस्कस किए हमने, ओवरऑल अपना आउटलुक डिस्कस किया। और आनी तो तेजी ही है, आना तो तेजी ही है, बस वेट कर रहे हैं क्लोजिंग पॉजिटिव आने की, जो कि फ्राइडे की आनी चाहिए आइडियली, तो वेट कर रहे हैं उसके लिए। तो that's it from today's update. Keep loving, keep learning, keep earning with us. And आना है मेंटरशिप में आ जाओ, सिखा दूंगा। So this is harsh dixit signing off until we meet again.